चाहे आप ऑनलाइन स्टडी कर रहे हो या फिर ऑफलाइन कर रहे हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, इसी के अकॉर्डिंग आप अपना शेड्यूल फॉलो कर सकते हो। ब्रेक के दौरान 10 से 15 मिनट में बस अपने माइंड में रिकॉल करो। यहाँ पे आप आराम से 1 घंटा 15 मिनट देके आप बैकलॉग को कवर कर सकते हो। अगर आप नीट के लिए सीरियस हो तो ये टाइम टेबल आपको फॉलो करना ही होगा, इसके अकॉर्डिंग आपको अपना टाइम टेबल बनाना चाहिए। NEET 2025 एग्जाम के लिए अब बस 7 मंथ्स के अराउंड बचा हुआ है और ये 7 मंथ्स का आपको परफेक्ट यूज करना जरूरी है, जिसके लिए आपको एक परफेक्ट शेड्यूल फॉलो करना है जो आप प्रैक्टिकली फॉलो कर पाओ और हर एक मिनट का सही यूज कर पाओ। इस वीडियो में आपको वही बताऊंगा। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं स्टेप 1 की बात करता हूँ। देखो, शेड्यूल तभी आप प्रॉपरली फॉलो कर पाओगे जब आप रेगुलर बेसिस पे टारगेट सेट करोगे। अगर आप टारगेट सेट करके स्टडी नहीं करोगे तो आप शेड्यूल उतना अच्छे से फॉलो नहीं कर पाओगे। टारगेट सेटिंग कैसे करना है वीडियो आ जाएगा। दूसरी चीज, आपको टारगेट में भी रेगुलर बेसिस पे इंप्रूवमेंट करना है, डिटेल वीडियो जरूर देख लेना। तो यहाँ पे मैं बात करता हूँ 24 आवर्स में आपको क्या क्या करना है। देखो, आपको 7 आवर्स स्लीप के लिए देना जरूरी है। 7 घंटा सोओगे ज़्यादा बेटर रहेगा, उससे थोड़ा कम सो सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। 3 घंटा आपको एक्स्ट्रा चीज़ों में देना है, खाना पीना थोड़ा बहुत इधर उधर टाइम वेस्ट करोगे, क्योंकि अभी आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है। आपको एटलीस्ट 13 आवर्स तो किसी भी हाल में स्टडी करना ही करना है, जिसमें आपका कोचिंग भी रहेगा और सेल्फ स्टडी भी आप करोगे। अब शेड्यूल के बारे में बात करने से पहले कुछ चीज़ों के बारे में बात कर लेता हूँ। सबसे पहले तो हर सुबह उठने के बाद आपको 1 घंटा स्टडी के लिए देना ही है। इस 1 घंटे में कल जो स्टडी किए थे उसको आपको जो है रिवाइज करना है, या फिर पहले जो स्टडी कर चुके हो उस 1 घंटे में आपको रिवाइज करना है। अगर मॉर्निंग में आप रिविजन कर लेते हो तो आपका माइंड फ्रेश भी हो जाएगा, जो पहले पढ़ चुके हो आपका रिवाइज भी हो जाएगा, तो भूलोगे भी नहीं। तो जो मैं शेड्यूल बताने जा रहा हूँ, चाहे आप ऑनलाइन स्टडी कर रहे हो या फिर ऑफलाइन कर रहे हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, इसी के अकॉर्डिंग आप अपना शेड्यूल फॉलो कर सकते हो। यहाँ पे आपको सिंपली करना है क्या है, एक्स्ट्रा टाइमिंग के लिए यहाँ पे मैं आपको एक तरीका बता देता हूँ। देखो, जब भी आप लेक्चर वगैरह देखते हो या फिर क्लासेस करते हो, क्लासेस के दौरान आपको ब्रेक दिया ही जाता है, 10 से 15 मिनट का आपको ब्रेक मिलता ही है। तो उस 15 मिनट में ना आप जो भी लेक्चर में देखे, लेक्चर में समझे, उसको जो है आपको रिकॉल करना है। रिकॉल अगर उस 15 मिनट में कर लिए, थोड़ा बहुत पॉइंट्स भी लिख लिए, इससे क्या होगा कि जो आपको समझाया गया लेक्चर में वो सब कुछ आपके माइंड में अच्छे से बैठ जाएगा। उसके बाद दोबारा रिवीजन करने में उतना ज़्यादा आपको डिफिकल्टीज फेस नहीं करना पड़ेगा। ब्रेक के दौरान 10 से 15 मिनट में बस अपने माइंड में रिकॉल करो। नेक्स्ट, जब भी आप लेक्चर वगैरह देखते हो ना, आपको लेक्चर आपको तो देखना ही है, लेक्चर के साथ साथ जो आपको नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे कोचिंग की तरफ से या फिर ऑनलाइन क्लास करते हो उससे आपको जो नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे, नोट्स को सामने रख के अगर आप देखोगे लेक्चर को तो ज़्यादा बेटर रहेगा, अच्छे से समझ में आएगा। लेक्चर के दौरान आप नोट्स के लिए बुलेट पॉइंट्स लिख सकते हो, ताकि आप उन्हीं बुलेट पॉइंट्स के बेसिस पे बाद में आप नोट्स बना सको। उसी के साथ आपको जुगाड़ ये भी बता देता हूँ कि आपको ना NCERT पूरा डिटेल वे से पढ़ने के दौरान हाईलाइट करने में दिक्कत हो सकती है कि कौन सा लाइन इंपॉर्टेंट है कौन सा नहीं है, तो इसके लिए आप जुगाड़ कर लो। हाईलाइटेड NCERT ना कहीं से आप जुगाड़ कर लो, किसी सीनियर से मांग सकते हो जो ऑलरेडी नीट के लिए प्रिपरेशन कर चुका है, उनका बुक लेके अपने बुक को हाईलाइट कर सकते हो, या फिर टेलीग्राम चैनल वगैरह पे आपको बहुत सारे बुक आपको हाईलाइट किया हुआ मिल जाएगा, तो उस बुक को डाउनलोड करके भी आप अपना बुक हाईलाइट कर सकते हो, जिससे आपको NCERT पढ़ने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगा और इंपॉर्टेंट पॉइंट को ही आप ज़्यादा करके पढ़ पाओगे, टाइम भी बच जाएगा। उसी के साथ जो स्टूडेंट्स ऑफलाइन कोचिंग करते हैं, ट्रैवल करते हैं, ट्रैवल करने में आधा एक घंटा चला जाता है, तो उस ट्रैवल के दौरान ना यहाँ पे आप टाइम का यूज़ कर सकते हो। लाइक आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो कोई ऐप का सब्सक्रिप्शन लेके, या फिर जो आपको कोचिंग में पढ़ाया गया, जो आपको समझाया गया लेक्चर के दौरान, उन सबको रिकॉल कर सकते हो, या फिर आप जो है रिवीजन के लिए शॉर्ट वीडियोस को देख सकते हो। एक चैप्टर को 15 से 20 मिनट में या फिर 30 मिनट में रिवाइज करा देता है, उस टाइप के शॉर्ट वीडियोस को देख सकते हो। देखो चाहे जो भी हो, आपको टाइम बचा के ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस भी करना जरूरी है और NCERT के हर एक लाइन से, हर एक पेज से रिलेटेड आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करना जरूरी है। तो अगर आपको समझ नहीं आ रहा है कि NCERT के हर एक पेज से, हर एक लाइन से क्वेश्चन मिलेगा कहाँ पे, तो इसका सॉल्यूशन की अगर मैं बात करूँ तो आप जो है NCERT Abhyas Batch ज्वाइन कर सकते हो, जो कि NEET प्रेप एसेंशियल की तरफ से प्रोवाइड किया गया है। इसमें सबसे बड़ा फीचर यही है कि आपको जो NCERT के हर एक पेज से रिलेटेड, हर एक लाइन से रिलेटेड आपको क्वेश्चन मिल जाएगा। सपोज आपने 10 पेज कंप्लीट किया, अब उन 10 पेज से रिलेटेड क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाहते हो, सिंपली इस ऐप को ओपन करके उन पेजेस को सेलेक्ट करके उन पेजेस से रिलेटेड हर एक लाइन से क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो। दूसरी चीज़ ये है कि आपको जो लास्ट 25 इयर्स का ना PYQ मार्क किया हुआ NCERT मिल जाएगा, यानी कि NCERT के कौन से चैप्टर से, कौन से टॉपिक से, कौन से लाइन से ऑलरेडी क्वेश्चन आ चुका है वो आपको हाईलाइट किया हुआ मिल जाएगा। उन हाईलाइटेड लाइन को टच करके उससे रिलेटेड आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको जो डिटेल वीडियो, ऑडियो और टेक्स्ट सॉल्यूशंस भी मिल जाएगा। और साथ ही साथ अगर आप कोई क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाते हो तो क्वेश्चन सॉल्यूशन के लिए आपको हिंट भी मिल जाएगा ताकि आप क्वेश्चन सॉल्व कर सको। और उसी के साथ आपको जो बुक मार्क फीचर भी मिल जाएगा, यानी कि अगर आपको कोई क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगता है या फिर कोई क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पा रहे हो तो उसको बुक मार्क करके रख सकते हो। उसी के साथ लेटेस्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको जो हर टाइप के क्वेश्चन मिल जाएगा, लाइक असर्शन रीजनिंग टाइप के क्वेश्चन हो गया, diagram based, statement based, labelling type question हो गया, maths type question, sequencing type, graph interpretation type और PYQ टाइप के भी क्वेश्चन मिल जाएगा, ताकि आप हर तरफ से प्रिपेयर होकर नीट क्रैक कर पाओ। उसी के साथ अगर आप इस बैच को अभी के अभी ज्वाइन करते हो तो आपको जो अभ्यास एसेंशियल बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा, जिसमें आपको हर एक चैप्टर से रिलेटेड 75 से लेकर 100 हाई यील्ड क्वेश्चंस मिल जाएगा पेज वाइज मैनर में। और साथ ही साथ NCERT के एग्जांपल्स, इंटेक्स क्वेश्चंस और एग्जाम्पलर के क्वेश्चंस जो है यहाँ पे आपको जो है एमसीक्यू फॉर्मेट में मिल जाएगा और हर एक क्वेश्चंस का आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन तो मिलेगा ही। और 2019 से लेकर 2024 के जितने भी क्वेश्चन पेपर है हर एक क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा। इवन आपको गंगानगर, मणिपुर वाले क्वेश्चन पेपर भी मिल जाएगा। तो अभी के अभी इस बैच को टू ट्रिपल नाइन रुपीज देके ज्वाइन कर सकते हो, या फिर अगर आप कॉम्बो पैक लेना चाहते हो, यानी कि NCERT Abhyas Batch के साथ बुक्स का पैकेज लेना चाहते हो जिसमें आपको 8 मॉड्यूल्स मिल जाएगा, तो वो जो है आप फोर ट्रिपल नाइन रुपीज में ज्वाइन कर सकते हो। तो अगर आप नीट के लिए सीरियस हो, टाइम बचाना चाहते हो, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाहते हो, तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, जाके जरूर चेकआउट करना। तो चलो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अगर मैं शेड्यूल के एग्जाम्पल की बात करूं, कुछ इस तरह का आपका शेड्यूल होना चाहिए। सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको मॉर्निंग वाले बैच का एग्जाम्पल देके बता रहा हूँ। यहाँ पे आपका ऑलमोस्ट सेम ही होगा, थोड़ा बहुत चेंजेस होगा। क्या चेंजेस होगा आपको आगे बता दूंगा। अगर आप इवनिंग बैच में क्लास करते हो या फिर आपका टाइमिंग थोड़ा बहुत चेंजेस है, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पे मॉर्निंग में आप तो एक घंटा दोगे ही स्टडी के लिए, जिसमें आप रिवीजन वगैरह करोगे। उसके बाद जो आपका क्लास स्टार्ट होगा 8 से लेकर 2 बजे तक आपका क्लास होता है, मैक्सिमम क्लास इसी टाइम पे होता है मॉर्निंग बैच वाले का। तो इसके बाद में जो है यहाँ पे 1 से 1.5 घंटा मान लेता हूँ कि आपको लंच वगैरह करने में, थोड़ा रेस्ट करने में चला जाएगा। फिर 3:30 से लेके आप क्लास स्टार्ट करोगे, जिसमें आप जो 3:30 से लेके 4:30 तक एक घंटा दोगे, जिसमें आप लास्ट सब्जेक्ट जो आपको कराया गया कोचिंग में, लेक्चर जो लास्ट आपने किया, उसी सब्जेक्ट को आपको जो है स्टडी करना है।
जिससे रिलेटेड आप NCERT पढ़ सकते हो या फिर आप जो है नोट्स पढ़ सकते हो। जैसे आप एक घंटा सेशन करने के बाद आप जो है फोर थर्टी से लेके फाइव पी एम तक आप जो है डीपीबीज करोगे, जो आपको कोचिंग की तरफ से प्रोवाइड किया गया। ज़्यादा डीपीबीज होगा नहीं तो आधे घंटे में आराम से सॉल्व कर सकते हो। तो मान लेता हूँ यहाँ पे आप केमिस्ट्री पढ़ रहे हो, ठीक है। उसके बाद दस मिनट ब्रेक लेके फाइव टेन से लेके सिक्स पी एम तक आप सेशन चलाओगे, जिसमें आप फिजिक्स स्टडी करोगे। फिजिक्स का जितना पोर्शन आपको पढ़ाया गया उससे रिलेटेड आपको रिवीजन वगैरह करना है, अच्छे से रिवाइज कर लोगे, नोट से आराम से पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। उसके बाद जो है सिक्स पी एम से लेके सिक्स फोर्टी फाइव तक आपको जो डीपीबीज करना है, जो क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाते हो उन क्वेश्चन से रिलेटेड डिटेल एक्सप्लेनेशन देख के आपको समझना है। यहाँ पे कोई भी क्वेश्चन में अटकना नहीं है, अगर सॉल्व नहीं हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, आपको सॉल्यूशन देखना है, टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद जो पंद्रह मिनट ब्रेक लेकर आप जो सेवन पी एम से लेके एट पी एम तक आप बायोलॉजी स्टडी करोगे। बायोलॉजी आप सिंपली करोगे क्या, आपको जो NCERT अच्छे से पढ़ना है। अगर आप नोट्स बना बना मिला है तो कोई दिक्कत नहीं, आराम से हो जाएगा वहीं से। और साथ ही साथ आप जो है शॉर्ट नोट्स को भी आप प्रिपेयर कर सकते हो एक घंटा देके। उसके बाद जो एट पी एम से लेके एट थर्टी तक जो है आप डीपीबीज करोगे, जो आपको कोचिंग की तरफ से प्रोवाइड किया गया है। अब एट थर्टी से लेके फोर्टी फाइव मिनट्स तक डिनर और ब्रेक के लिए फोर्टी फाइव मिनट्स इनफ है, ज़्यादा टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं करना है। उसके बाद जो नाइन फिफ्टीन से लेकर टेन फिफ्टीन तक आप जो है क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे, यानी कि पूरे दिन में तीनों सब्जेक्ट मिला के आप उससे रिलेटेड क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो, जो कि उस ऐप के थ्रू भी कर सकते हो या फिर क्वेश्चन बैंक है तो उससे भी कर सकते हो। अब यहाँ पे टेन फिफ्टीन से लेकर इलेवन थर्टी तक आपका लास्ट सेशन होगा, जिसमें आप चाहो तो आप अपना बैकलॉग स्टडी कर सकते हो। बैकलॉग कैसे मैनेज करना ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखा है, आप संडे को ज़्यादा टाइम देकर आराम से बैकलॉग को कवर कर सकते हो। यहाँ पे आप आराम से एक घंटा पंद्रह मिनट देके आप बैकलॉग को कवर कर सकते हो, या फिर अगर आपका बैकलॉग नहीं है तो आप पूरे दिन में जो भी पढ़े उसको आप डिटेल वे से रिवाइज कर सकते हो। कल जो पढ़ चुके हो, परसों जो पढ़ चुके हो, उसको भी आप इस टाइम पे रिवाइज कर सकते हो, जिससे आपका रिकॉल हो जाएगा, भूलोगे नहीं। तो यही सेम टाइम टेबल आपको जो एडजस्ट करना है अगर आप इवनिंग बैच वाले स्टूडेंट हो या फिर अगर आप क्लासेस कुछ और टाइम पे करते हो। लाइक आपको करना क्या है, जैसे कि मान लेता हूँ कि आपका टू पी एम से लेके एट पी एम तक आपका क्लास होता है, ठीक है। एट पी एम से लेके नाइन पी एम तक आप डिनर वगैरह करके या फिर थोड़ा बहुत आधा घंटा और एडजस्ट कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। तो नाइन से लेके वन ए एम तक आप जो है चार घंटा सेशन निकालोगे, जिसमें मैंने जो कुछ भी बताया वही सेम चीज़ आपको करना है, सेशन देना है और डीपीबीज वगैरह करना है। फिर नेक्स्ट डे जो बाकी आपको मैंने बताया उसी के अकॉर्डिंग आपको एडजस्ट करना है। यहाँ पे सब कुछ सेम ही रहेगा, बस यहाँ पे टाइम चेंज होने वाला है। अगर आप मेरा हेल्प चाहते हो तो आप टेलीग्राम चैनल पे मैसेज कर सकते हो, या फिर अगर आप मेरा मेंटरशिप चाहते हो तो वो भी आप ज्वाइन कर सकते हो। और अगर आप रिकॉर्डेड लेक्चर देखते हो तो उसके लिए भी मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है कि कैसा आपका टाइम टेबल होना चाहिए, तो उस वीडियो को जाके देख लो, वहाँ से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाएगा अगर आप ऑनलाइन क्लास करते हो। और साथ ही साथ मैंने लास्ट एक स्ट्रेटेजी में बताया था कि बायोलॉजी को पहले कंप्लीट करना है, फिजिक्स को बाद में करना है, तो उसके लिए जो है नेक्स्ट वीडियो देख लेना, उसके अकॉर्डिंग अगर आप अपना शेड्यूल फॉलो करना चाहते हो। अगर आप नीट के लिए सीरियस हो तो ये टाइम टेबल आपको फॉलो करना ही होगा, इसके अकॉर्डिंग आपको अपना टाइम टेबल बनाना चाहिए, तभी आप हर एक मिनट का सही यूज़ कर पाओगे। तो नीट से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मेरे चैनल पर मिल जाएगा, जाके चेकआउट कर सकते हो। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, थैंक यू.